दोस्तो कि आप जानते हैं कि भारत में एक ऐसी भी ट्रेन है जो 500 किलियोमेटर से ज़्यादा की सफर बीना रुके ही तय करती है बहुत से लोगों को भारतीय रेल से सिकायत रहती है कि ट्रेन जैसे ही स्वीट पगड़ती है वैसे में स्टेशन आ जाता है और ट्रेन रुक जाती है लेकिन ऐसी कौन सी ट्रेन है जो लगतार 500 किलोमेटर तक चलती रहती है और बीच में आने वाली किसी भी स्टेशन पर नहीं रुकती है चलिए जानते हैं उससे पहले वीडियो को एक लाई करके दो ट्रेन फ्रेक्ट को जरूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों यह ट्रेन दिल्ली से चलकर किरल राज्ये तक जाती है जिसका नाम में निजामोदिन क्रिवेंद्रम राजधानी एक्सप्रेस और यह ट्रेन एक बार इस्टेशन से चलने के बाद 400 किलोमेटर तक किसी भी स्टेशन पर नहीं र रखता है वहीं यह ट्रेन इस दूरी को 6 गंटे में पूरा कर लेती है दोस्तों आप जिस ट्रेन में सफर करते हूं वह कितने किलोमेटर पर रुखती है और कौन सी ट्रेन है कॉमेंट में जरूर बते है